पूरे देश में आज राद बारा बजे से सम्पूर देश में सम्पूर लोकडाउन होने जा रहा है। हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंदर साशिप प्रदेश को, हर जीले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली मौलने को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जड़ा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाब निर्नायक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठाने पड़ेगे लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राच्य सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है और इसलिए मेरी आपसे प्रारतना है और मैं हाद जोड़के प्रारतना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आपसे बात की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पून है घेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वायरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर यह 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर यह 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे और मैं यह बात एक प्रधान मंते के तोड़ पर नहीं आपकी परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ आपकी और आपकी परिवार